जय माता दी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, धनतेरस को खरीदारी के लिए बहुत शुभ माना जाता है। आज के दिन लोग खरीदारी करते हैं, कीमती धातुओं की, सोने चांदी की, वस्त्र आभूषणों की खरीदारी की जाती है। आज के दिन जमीन खरीदना या कहीं पर भी निवेश करना, इन्वेस्टमेंट करना बहुत शुभ माना जाता है। तो आज के दिन लोग घर खरीदते हैं, फ्लैट खरीदते हैं या फिर वाहन खरीदते हैं, गाड़ी खरीदते हैं। मतलब अपनी शक्ति या अपने सामर्थ्य के अनुसार वस्तुएं खरीदना बहुत शुभ माना जाता है। ऐसी धार्मिक मान्यता है कि जो हम वस्तुएं आज खरीदते हैं उस पर माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा होती है। तो अपने सामर्थ्य के अनुसार हर व्यक्ति कुछ न कुछ अवश्य खरीदता है। कुछ लोग झाड़ू खरीदते हैं या फिर नमक खरीदते हैं, जैसी भी जिसकी क्षमता होती है। आज के दिन खरीदारी करने से माँ लक्ष्मी की कृपा होती है। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार आज के दिन जो हम खरीदारी करते हैं उसमें कुछ बातों का हमें विशेष ध्यान रखना चाहिए कि कौन सी वस्तुएं हमें खरीदनी चाहिए, कौन सी वस्तुएं हमें नहीं खरीदनी चाहिए, विशेषकर कौन सी वस्तुएं हमें नहीं खरीदनी चाहिए। इसके बारे में हमारे शास्त्र, हमारे ज्योतिष शास्त्र और हमारे वास्तुशास्त्र में क्या नियम बनाए गए हैं कि धनतेरस पर हम कौन सी वस्तुएं ना खरीदें और क्यों ना खरीदें। क्योंकि आज के दिन अगर ये वस्तुएं आप खरीदते हैं तो आप लक्ष्मी को स्वतः ही घर से विदा करके और घर में दरिद्रता को आमंत्रित कर देते हैं, संकटों को आमंत्रित कर देते हैं। इसलिए क्या खरीदते हैं, ये बहुत अच्छी बात है कि आप अपने सामर्थ्य के अनुसार कोई भी वस्तु खरीदें, लेकिन ध्यान रखें कि आप जो खरीद रहे हैं कहीं वो आपके लिए मुसीबत तो नहीं, कहीं उसमें आपके पास संकट तो नहीं आ रहा, माँ लक्ष्मी के आगमन की तैयारी में कहीं आप संकट तो नहीं बुला रहे। तो इसके लिए हमारे धार्मिक शास्त्रों ने कुछ नियम बनाए हैं कि आज हमें किन वस्तुओं की खरीदारी नहीं करनी चाहिए, भूल से भी नहीं करनी चाहिए। और मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ उन्हीं चीज़ों के बारे में जो कि हमारे शास्त्रों में वर्णित है कि इन चीज़ों को की खरीदारी आपको आज के दिन यानी धनतेरस के दिन नहीं खरीदनी चाहिए। इसके अलावा दोस्तों, आप इन चीज़ों को कभी भी खरीद सकते हैं, जैसे कि धनतेरस से पहले खरीद लीजिए एक दिन या फिर धनतेरस के बाद खरीद सकते हैं, लेकिन आज के दिन, आज के शुभ दिन को हमेशा शुभ वस्तुओं की खरीदारी ही करनी चाहिए, जिससे कि माँ लक्ष्मी का स्थायी वास हमारे घर में हो। तो आज हमें कौन सी चीज़ें नहीं खरीदनी है, सबसे पहले जानते हैं कि कौन सी पहली वस्तु है जिसकी खरीदारी आज भूल से भी नहीं करनी है। देखिए, ऐसा माना जाता है कि जो भी हम चीज़ें घर में लेकर आते हैं माँ लक्ष्मी का उसमें आगमन होता है, लेकिन आज के दिन स्टील खरीदना बेहद अशुभ माना जाता है। वैसे लोग बर्तन खरीदते हैं, आज के दिन बर्तन खरीदना बहुत शुभ माना जाता है। तो आप बर्तन खरीदना चाहते हैं, आप पीतल के बर्तन ले लीजिए, बेशक छोटा बर्तन ले लीजिए, चाहे आप एक छोटी सी कटोरी ले लीजिए, पीतल या तांबे की कटोरी ले लीजिए, वो ज़्यादा शुभ रहेगा। अगर आप स्टील का बर्तन खरीदते हैं तो स्टील में लोहा मिक्स होता है और लोहा शनि का कारक होता है, और जब आप शनि देव को साथ में लेकर आएंगे खरीद कर तो माँ लक्ष्मी कैसे आपके घर में विराजित होंगी। इसलिए कोशिश कीजिए कि आज इस बार के धनतेरस पर आप स्टील के बर्तन नहीं खरीदेंगे, एक दिन पहले दो दिन पहले आप खरीद लीजिए। आज के दिन आप धातु खरीदें तो पीतल या तांबे की धातु के बर्तन खरीदें, चाहे छोटा ही बर्तन खरीदें, चाहे एक दीप जलाने वाला दीपक ही खरीद लीजिए जिससे कि भगवान की आरती आप कर सकें, दीपक जला सकें, लेकिन स्टील से दूर रहें। आज स्टील की खरीदारी ना करें तो ज़्यादा श्रेष्ठ रहेगा। इसके अलावा आज प्लास्टिक की चीज़ों की खरीदारी नहीं करनी चाहिए। प्लास्टिक की चीज़ों की खरीदारी से भी घर में संकट आता है, घर में मुसीबत आती है। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है कि जब आप बर्तन खरीदते हैं, न तो स्टील के बर्तन खरीदें और ना ही प्लास्टिक के बर्तन खरीदें, क्योंकि ऐसा करने से घर में संकटों की वृद्धि होती है, धन का आगमन नहीं होता है, बल्कि धन व्यय, धन का व्यय व्यर्थ में हो जाता है और धीरे धीरे माँ लक्ष्मी की कृपा आपसे दूर हो जाती है। आज के दिन इस बात का ध्यान रखें कि घर में एल्यूमिनियम की कोई चीज़ ना खरीदें। एल्यूमिनियम जो कि राहु का कारक माना जाता है और एल्यूमिनियम खरीदना बड़े संकट का कारण बन सकता है आपके लिए, क्योंकि ज्योतिष और वास्तुशास्त्र में एल्यूमिनियम को दुर्भाग्य का प्रतीक माना गया है। ऐसा माना जाता है कि दुर्भाग्य आता है एल्यूमिनियम के बर्तन का प्रयोग करने मात्र से भी। तो घर में वैसे भी एल्यूमिनियम के बर्तन बहुत कम रखने चाहिए या नहीं रखने चाहिए। तो आज के दिन आप एल्यूमिनियम ना खरीदें। इसके साथ ही लोहे की चीजें भी ना खरीदें, क्योंकि लोहे की चीजें शनि का कारक होती हैं। तो लोहे की धातु आपको इस बार भी नहीं खरीदनी है और ना ही आपको एल्यूमिनियम खरीदना है। स्टील और प्लास्टिक के बर्तन भी नहीं लेने चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से धन की हानि होती है, धन में वृद्धि नहीं होती है। तो इन बातों का ध्यान आप ज़रूर रखिए जब आप धनतेरस पर खरीदारी करने जा रहे हैं तो कौन सी चीज़ आपको नहीं खरीदनी है। अगला जो आपको ध्यान देना है, नुकीली चीज़ें धनतेरस के दिन नहीं खरीदनी चाहिए। नुकीली चीज़ें का मतलब होता है आपको आज के दिन सुई तक नहीं खरीदनी चाहिए, मतलब चाकू, कोई भी कैंची इत्यादि खरीदना, धारदार वस्तुएं खरीदने खरीदना आज के दिन शुभ नहीं माना जाता है। तो आप कोशिश करें कि आज के दिन आप किसी भी प्रकार से किसी भी प्रकार की कोई भी नुकीली वस्तु ना खरीदें, चाहे सुई ही क्यों ना हो, आज आपको नहीं खरीदना है। ऐसा करने से घर में कलह क्लेश बढ़ता है, अशांति बढ़ती है, घर में लड़ाई झगड़े वाद विवाद की स्थिति होती है। और जब ऐसी स्थिति घर में होगी कि हर वक्त लड़ाई झगड़े हों, कलह क्लेश बने रहे, तो ऐसे घर में कभी भी माँ लक्ष्मी का आगमन नहीं होता है और नहीं माँ लक्ष्मी ऐसे घर में वास करती हैं जहां पर अशांति हो, कलह क्लेश हो। तो नुकीली चीजों की खरीदारी से भी आपको बचना है। और इसके अलावा चीनी मिट्टी और कांच के बर्तन भी आपको नहीं खरीदने हैं धनतेरस पर। धनतेरस पर चीनी मिट्टी या कांच से बनी हुई चीजें खरीदने से राहु प्रबल होता है और जब राहु की राहु प्रबल होगा, राहु का प्रभाव आपके घर पर होगा, तो बेवजह के खर्च भी बढ़ते हैं, बेवजह के लड़ाई झगड़े भी बढ़ते हैं, परिवार में रोग बीमारियां भी बढ़ती हैं, परेशानियां भी बढ़ती हैं। मतलब राहु का घर में आगमन होने का मतलब है कि आपके घर में संकटों का आगमन हो गया, बड़े संकटों का आगमन हो गया, दुर्भाग्य का आगमन हो गया। तो भूल से भी चीनी मिट्टी और कांच के बर्तन भी आपको नहीं खरीदने हैं। बहुत से लोग आज के दिन क्रॉकरी खरीदते हैं या फिर कांच के बर्तनों का सेट खरीदते हैं। आज के दिन ना खरीदें, आप इससे एक दिन पहले या एक दिन बाद खरीद लीजिए, क्योंकि धनतेरस देखिए, धनतेरस हमेशा नहीं आती, धनतेरस सिर्फ एक दिन के लिए आती है।
वर्ष भर में खरीदारी के लिए जो सबसे शुभ दिन माना जाता है Dhanteras होता है। लोग पहले से ही सोच कर रखते हैं कि आज के दिन हमें ये खरीदना है, वो बड़ी चीज़ खरीदनी है, किसी को आभूषण खरीदना होता है, किसी को चांदी सोने के सिक्के खरीदने होते हैं, जमीन घर वगैरह खरीदना होता है। तो वो सबकी अपनी सामर्थ्य है, अपने हिसाब से हर कोई खरीदता है। अगर आप इतना खर्च नहीं कर पाते हैं तो भी आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि जैसे मैंने पहले बताया, बस ये ध्यान रखें कि कौन सी वस्तु नहीं खरीदनी है। ये ज़्यादा ज़रूरी है ध्यान देना, क्योंकि अगर हम कोई ऐसी वस्तु खरीद कर घर में ले आते हैं जिसकी सिर्फ हमें आवश्यकता है लेकिन वो आज के लिए शुभ नहीं है, तो ऐसे में आपके घर में संकटों के अलावा और कुछ नहीं आएगा। तो इस बात का ध्यान रखें कि ना तो चीनी मिट्टी और ना ही कांच के बर्तन आज के दिन खरीदें। अगर ऐसा करते हैं तो राहु को आप अपने घर में स्वतः ही लेकर आ रहे हैं साथ में। ऐसे में माँ लक्ष्मी का वास आपके घर में कभी नहीं होता है। तो Dhanteras पर इन चीज़ों का आपको बिल्कुल नहीं खरीदना चाहिए। ना तो कांच की वस्तु खरीदें, ना एल्यूमिनियम खरीदें, ना स्टील खरीदें और ना ही आपको आज के दिन लोहे की वस्तु खरीदनी है। नुकीली धारदार वस्तु भी नहीं खरीदनी है। इसके अलावा काले रंग की वस्तुएं आज नहीं खरीदनी है। जैसे कि हम कोई भी चीज़ खरीदने जाते हैं आजकल, जैसे कि नॉन स्टिक खरीदते हैं हम, तो ब्लैक कलर के बर्तन होते हैं, काले रंग के बर्तन होते हैं और हम उन्हें खरीद लेते हैं। ऐसी गलती आज मत कीजिए। देखिए आज का दिन बहुत शुभ है, जैसा मैंने पहले बताया, ये रोज नहीं आता है, वर्ष में एक बार आता है। तो आपको ध्यान देना है कि काले रंग के ना तो आज कपड़े खरीदें, ना ही काले रंग के कोई क्रॉकरी या बर्तन जो खरीदना है वो काले रंग के ना खरीदें। वैसे आज के दिन कोई भी क्रॉकरी के बर्तन भी आपको आज नहीं खरीदने चाहिए। धातु में दोस्तों सबसे शुभ धातु बताई गई है पीतल। पीतल खरीदना Dhanteras के दिन सर्वश्रेष्ठ माना गया है। ऐसा माना जाता है कि पीतल खरीदने से स्वास्थ्य में भी वृद्धि होती है, धन में भी वृद्धि होती है, परिवार में सुख समृद्धि रहती है, धन्वंतरी महाराज की भी कृपा हमारे ऊपर बनी रहती है और माँ लक्ष्मी की भी कृपा बनी रहती है। इसके साथ ही पीतल से बृहस्पति मजबूत होता है, तो पीतल के बर्तन अगर आप खरीद कर लाते हैं तो घर में सुख समृद्धि, धन, संतान सभी चीजों में वृद्धि होती है। सभी चीजें शुभ फल आपको प्राप्त होती है, हर चीज में आपके शुभ फलों की प्राप्ति होती है। तो पीतल खरीदना शुभ रहेगा। अगर आप इन चीज़ों की खरीदारी करना चाहते हैं तो एक दो दिन पहले कर लीजिए। और हाँ, आज के दिन तेल नहीं खरीदना चाहिए, घी नहीं खरीदना चाहिए। ऐसा कहा जाता है कि आज के दिन मिलावटी चीज़ें नहीं खरीदनी चाहिए। तो अगर आप घी खरीदते हैं, गाय का घी खरीद सकते हैं, लेकिन सरसों तेल अगर आपको खरीदना है तो आज के दिन Dhanteras के दिन नहीं खरीदना चाहिए, क्योंकि सरसों तेल में भी शनि का वास माना गया है। सरसों तेल हम शनि का दान करते हैं, तो सरसों तेल की खरीदारी आज ना करें। और तेल अगर आप खरीदना चाहते हैं तो आप मतलब घी खरीदना चाहते हैं तो शुद्ध घी जो खरीदते हैं वो गाय का शुद्ध घी खरीदें, ये बहुत शुभ होता है खरीदना आज के दिन। तो आज के दिन इन चीज़ों का ध्यान आप ज़रूर रखें। अगर आप खरीदारी पर जा रहे हैं तो इन चीज़ों को भूल से भी अपने घर में लेकर ना आए, नहीं तो घर में माँ लक्ष्मी का वास नहीं होगा, दरिद्रता का वास होगा, जो कि कोई भी नहीं चाहता। हर कोई चाहता है Dhanteras पर माँ लक्ष्मी की कृपा हमें प्राप्त हो। तो चाहे छोटी सी ही कोई वस्तु खरीदें, शुभ वस्तु खरीद कर लाएं और शुभता में वृद्धि करें। Dhanteras का त्योहार बहुत ही शुभ, बहुत ही मंगलमय होता है।
दोस्तों, आशा करती हूँ आज की वीडियो से आपको लाभ अवश्य होगा और खरीदारी करते वक्त आप इन बातों का ध्यान अवश्य रखें। धनतेरस की आप सभी को मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। भगवान धन्वंतरी और माँ लक्ष्मी की कृपा सदैव आप सभी पर बनी रहे। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।